नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Shripad, international cardiologist, gastro liver hospital, Swaroop Nagar, Kanpur से। आज हम बात करेंगे दिल की विभिन्न बीमारियों के बारे में। Most of the time patient मेरे पास आते हैं कि सर हमें बताया गया है कि हमारी वॉल में प्रॉब्लम है या हार्ट में प्रॉब्लम है, दिल कमज़ोर हो गया है, मगर उन्हें ये नहीं पता होता है कि ये बीमारी है कहाँ और क्यों हुई है। मोस्ट ऑफ द पेशेंट को यही लगता है कि हार्ट अटैक सिर्फ यही एक दिल की बीमारी है जिसके लिए दवाई दी जाती है, स्टेंट किया जाता है या बाईपास किया जाता है। इसके अलावा भी कोई दिल की बीमारी है इसके बारे में उनको पता नहीं होता। तो आज हम बात करेंगे ऐसे ही टॉपिक पे जिसमें कि दिल की और कौन सी कौन सी बीमारियां होती है, इसके बारे में बात करेंगे। दिल की विभिन्न बीमारियों के बारे में जानने से पहले हम दिल के बारे में थोड़ा जानते हैं। अपना दिल जो है वो सर्कुलेटरी सिस्टम का एक पार्ट है। सर्कुलेटरी सिस्टम बॉडी में खून बहाव, खून का बहाव मेंटेन करने में मदद करती है। सर्कुलेटरी सिस्टम में दिल हमारा सेंट्रल पंप है जो खून नसों के जरिए बॉडी को पंप करता है। कुछ नसें खून को दिल से दूसरे बॉडी के पार्ट तक ले जाती है और कुछ नसें बॉडी पार्ट से खून को दिल की तरफ ले जाती है। इनमें भी अलग तरह की बीमारियां होती है। सबसे पहले हम दिल पे फोकस करते हैं। दिल की बीमारियों को जानने के लिए दिल को हम चार कंपोनेंट में डिवाइड करेंगे। दिल के चार कंपोनेंट है जिसमें कि सबसे पहले आती है coronary आर्टरीज, जो खुद दिल की नसें हैं। इन दिल की नसों में ब्लॉकेजेस होने के कारण पेशेंट को एंजाइना, हार्ट अटैक वाले प्रॉब्लम आते हैं। उम्र के 40 साल के बाद हार्ट अटैक सबसे कॉमन बीमारी हो जाती है, इसीलिए सब पेशेंटों को लगता है कि हार्ट अटैक ही कॉमन बीमारी है। दूसरा कंपोनेंट है हार्ट वॉल्स। हार्ट वॉल दिल में खून का बहाव आगे की तरफ रखने में मदद करती है। अगर हार्ट वॉल्स खुले नहीं तो खून का बहाव आगे जाने में दिक्कत होती है। इसके वजह से पेशेंटों को सांस फूलने की परेशानी हो सकती है, जिसे वॉल्वुलर स्टेनोसिस कहते हैं। कुछ वॉल्स लीक, लीक होने के कारण खून का बहाव आगे की जगह पीछे की तरफ होता है, जिसके वजह से पंपिंग अच्छे से नहीं हो पाती, जिसे वॉल्वुलर रिगर्जिटेशन कहते हैं। दिल में ऐसी चार वॉल्व्स होती है, mitral valve, aortic valve, pulmonary valve and tricuspid valve. इन चारों में से किसी भी वॉल में स्टेनोसिस हो सकती है या रिगर्जिटेशन भी हो सकती है। हार्ट में कॉमन इन्फेक्शन हार्ट वॉल पे ही होता है। इन वॉल पे इन्फेक्शन के कारण इन वॉल में ज़्यादातर रिगर्जिटेशन का प्रॉब्लम बढ़ता है और पेशेंटों की सांस भी फूल सकती है। तीसरा कंपोनेंट आता है हार्ट मसल, जिसे हम मायोकार्डियम कहते हैं। ये हार्ट का पंपिंग सिस्टम है। अगर हार्ट को नॉर्मल पंप करना है तो मसल भी नॉर्मल होना चाहिए या हेल्दी होना चाहिए। अगर ये मसल डैमेज हो गया या फैल गया तो इसके वजह से हार्ट की पंपिंग कमज़ोर हो जाती है। इस कमज़ोर पंपिंग के वजह से पेशेंटों को सांस फूलने की परेशानी, सूजन आने की परेशानी हो जाती है, जिसे डायलेटेड कार्डियोमायोपैथी भी कहते हैं। अगर ये मसल हद से ज़्यादा थिक हो गया तो भी पंपिंग में परेशानी आती है, जिसे हाइपरट्रॉफिक कार्डियोमायोपैथी कहते हैं। हार्ट का लास्ट कंपोनेंट है conduction system. Conduction system heart का रिदम मेंटेन करने में मदद करती है, जिससे हार्ट एक रिदम में काम करता है। इस कंडक्शन सिस्टम में होने वाली बीमारियों के कारण दिल की धड़कन ज़्यादा हो जाती है या कम हो जाती है। अगर हार्ट की धड़कन कम हो जाए तो पेशेंटों को चक्कर आते हैं, बेहोश हो जाते हैं। सेम ही अगर हार्ट की धड़कन हद से ज़्यादा हो जाए तो भी ये परेशानी हो सकती है, जिसके लिए डॉक्टर्स विभिन्न प्रकार के Pacemaker लगाने की सलाह देते हैं। ऐसी ही कुछ नसों की बीमारियों के बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे और इन्हीं में से कुछ बीमारियों के बारे में डिटेल में डिस्कशन भी करेंगे। तो आने वाले वीडियो के लिए अपडेट रहने के लिए बेल आइकॉन दबाइए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे शेयर, लाइक ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।